StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों दोस्तों 26 ग्यारह का Mumbai attack, I am sure कि कोई भी भारतीय ऐसा नहीं होगा जो इस हमले को भुला पाए। और इसके अंदर बहुत से आरोपी हैं। लश्कर तैयबा के द्वारा कई सारे अटैक किए गए थे मुंबई के अंदर, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन इसके अंदर इतने सारे आरोपी हैं जिसमें से एक है जिसका नाम है Tahawwur Rana. और फाइनली यहां पर एक बड़ी जीत हुई है भारत की, क्योंकि यूएस की कोर्ट ने Tahawwur Rana को भारत Extradition के लिए अप्रूवल दे दिया है। ये आप देख सकते हो, US court approves extradition of 26/11 accused Tahawwur Rana to India. तो इसके बारे में हम डिटेल से जानेंगे, कौन था, क्या इसने किया था, इसका रोल क्या था, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा परसों से हमारा जो मॉर्निंग बैच है दोस्तों वो स्टार्ट हो रहा है। जिन लोगों को इवनिंग बैच चाहिए UPSC 2024 के लिए, वो 25 मई वाला बैच ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करना है कोड अंकित लाइव ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। और इसके अंदर प्रीलिम्स से लेकर इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी आपको कराई जाएगी, चाहे वो लॉन्ग टर्म बैच हो 2025 का, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हो, ईपीएफओ, एनसीईआरटी, कोई भी बैच हो, just use the code Ankit live. और इसके साथ साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखो यूएस के अंदर एक कोर्ट है जो मैं आपको आगे बताऊंगा, कैलिफोर्निया डिस्ट्रिक्ट के एक जज के द्वारा अप्रूवल दिया गया है कि भारत सरकार का जो रिक्वेस्ट था कि Tahawwur Rana को भारत एक्सट्रेडिट किया जाए, भारत भेजा जाए, क्योंकि ये 26/11 का आरोपी है, इसको यहां पर अलाउ कर दिया गया है। और मैं आपको बता दूं 26/11 का अटैक जो हुआ था वो 2008 में हुआ था और बताया जा रहा है कि ये जो Tahawwur Rana है वो मिली भगत कर रखा था डेविड हेडली से। David Headley I am sure आपको पता होगा, ये बेसिकली आप देख सकते हो, ये है आपका डेविड हेडली। तो बेसिकली क्या हुआ है ना कि यहां पर जो district court central district of California US के अंदर उनके जो मजिस्ट्रेट जज हैं उन्होंने यहां पर कहा है कि भारत ने और यूएस के जो ऑफिशियल्स हैं उन्होंने जो भी यहां पर डॉक्यूमेंट्स वगैरह सबमिट किए थे वो यहां पर सब कुछ रिव्यू कर लिया गया है और हम सर्टिफाई करते हैं सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, जैसे कि भारत में एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर होते हैं वैसे ही वहां पर उनको कहा जाता है सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, तो उनको यहां पर अलाउ कर दिया है कि वो भारत अगर चाहें तो Tahawwur Rana को भेज सकते हैं। तो देखो इसके बारे में आपको आगे बताऊं, लेकिन इसके पहले जल्दी से एक बार मैं आपको 26/11 मुंबई अटैक के बारे में बता देता हूं। देखो ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर 2008 में ये अटैक हुआ था, इसीलिए इसको 26/11 attack भी कहा जाता है, जिसके अंदर 10 लश्कर तैयबा के जो टेररिस्ट हैं वो भारत के फाइनेंशियल कैपिटल मुंबई पर अटैक किया था उन्होंने। और आप कह सकते हैं लगभग 3 दिन तक, वो मुझे याद है बेंगलुरु के अंदर था मैं, और वो पूरा 3 दिन तक लगातार इसकी बहुत चर्चा हो रही थी, ठीक है। और लगभग पूरा मुंबई एक तरह से आप कह सकते हो कि आतंक के चपेट में जो है वो उस समय आ रखा था। और जो मेजर लैंडमार्क्स हैं जैसे ताज होटल हो गया, Chhatrapati Shivaji terminus railway station हो गया, वहां पर अटैक किया गया था। इस पूरे वायलेंस में 100 लोगों की जानें गई थी, जिसमें फॉरेनर्स भी थे और जो पाकिस्तानी नेशनल्स मुंबई के अंदर आए थे वो एक बोट, एक नाव की मदद से आए थे। ये आप देख सकते हो, इसको बाद में फाइंड कर दिया गया था। अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि 26/11 में यहां पर जो आरोपी बताया जा रहा है Tahawwur Rana, ये कौन है? देखो 62 साल की इसकी उम्र है और बताया जाता है कि ये हेडली, डेविड हेडली जो मैंने आपको बताया, इसका चाइल्डहुड फ्रेंड है। अब मैं बार-बार डेविड हेडली का नाम क्यों दे रहा हूं, क्योंकि डेविड हेडली को भी भारत चाहता था कि उसको भारत वापस लाया जाए यूएसए। और मैं आपको बता दूं कि ये एक यूएस सिटीजन है डेविड हेडली, और इसकी जो माता, माँ है वो अमेरिकन थी और जो फादर है वो पिता जो है वो पाकिस्तानी थे। और 2009 अक्टूबर के महीने में इसको यूएस अथॉरिटीज अरेस्ट कर लेती है 26/11 के मामले में और 35 साल की इसको सजा दी जाती है। इस समय वो यूएस के जेल के अंदर है डेविड हेडली। और कई लोग ये सोच रहे होंगे कि 35 साल की ही सजा क्यों है। देखो मिनिमम लाइफ इंप्रिजनमेंट तो इसको मिलता ही, लेकिन कहते हैं ना कि अगर आपको अरेस्ट किया जाता है और आप सरकारी गवाह बन जाते हो तो आपकी सजा थोड़ी सी कम कर दी जाती है। तो उसी चक्कर में क्या हुआ है कि ये सरकारी गवाह बन गया और 35 साल की इसकी सजा हो गई। और यूएस गवर्नमेंट ने यहां पर यह कहा था कि डेविड हेडली को कन्विक्ट किया गया है क्योंकि भारत के अंदर जो पब्लिक प्लेसेस हैं जहां पर बॉम्ब्स लगाए जाने हैं, मर्डर किया है इसने कई लोगों का, और जो टेररिस्ट हैं, जो लश्कर तैयबा हैं, उनको अलग-अलग जगह इसी ने बताया था कि यहां यहां पर जो है तुम, अ, बम, बॉम्ब को प्लेस कर सकते हो। तो अटैक के जस्ट पहले डेविड हेडली जो है मुंबई आया था, उसने पूरा मुआयना किया था मुंबई का, कहां कहां पर अटैक कर सकते हैं। ये सारी जो आरोप हैं वो डेविड हेडली के ऊपर लगाए गए थे। और इसके साथ साथ अगर हम राणा की बात करें, Tahawwur Rana की, उसके ऊपर देखो एक तो भारत में जो 26/11 अटैक हुआ था उसका आरोपी तो है ही है, लेकिन साथ ही साथ जो कॉन्स्पिरेसी है डेनमार्क के अंदर ब-, अ, न्यूज़पेपर ऑफिस है उसको भी बॉम्ब करने की साजिश जो है, कॉन्स्पिरेसी जो है वो Tahawwur Rana के ऊपर है। मैं उसके ऊपर नहीं जाऊंगा, लेकिन यहां पर मैं आपको बता दूं Tahawwur Rana और जो डेविड हेडली दोनों ने मिलकर पाकिस्तान में कुछ साल तक पढ़ाई की थी, बचपन में स्कूलिंग की थी, पढ़ाई की थी। और बताया जाता है कि Tahawwur Rana पाकिस्तान आर्मी में कुछ समय तक डॉक्टर का काम किया, फिर आगे चलकर वो कनाडा चला गया था और वहां पर उसने कैनेडियन सिटीजनशिप पा ली थी। तो ध्यान रखिएगा ये जो Tahawwur Rana है वो बेसिकली पाकिस्तानी कैनेडियन है, मतलब उसका जन्म पाकिस्तान में हुआ था और आगे चलकर उसने कैनेडियन सिटीजनशिप हासिल कर लिया था। अब क्वेश्चन यह है कि Tahawwur Rana का 26/11 में क्या रोल था। देखो यहां पर क्या है ना, थोड़ा सा मैं आपको बताता हूं। Tahawwur Rana जब कनाडा गया, आगे चलकर उसने एक कंसल्टेंसी फर्म जो है वो खोल ली जिसका नाम था first world immigration services in Chicago USA. तो बेसिकली वो यूएसए के अंदर क्या करता है, यहां पर एक कंसल्टेंसी फर्म खोल लेता है। तो बेसिकली ये कंसल्टेंसी फर्म का रिलेशन क्या है मैं आपको बताता हूं। बेसिकली जो मैंने आपको बताया, ये जो डेविड हेडली है वो मुंबई जब वो आया था वहां पर, जब उसने मुआयना किया था पूरे मुंबई का, कहां पर बॉम्ब प्लांट किए जाएंगे, जो पाकिस्तानी टेररिस्ट आएंगे बोट के माध्यम से, उनको कहां कहां पर जाना है, ये सारी जो इंफॉर्मेशन कलेक्ट किया था ना डेविड हेडली ने, बताया जाता है कि ये जो फर्स्ट वर्ल्ड इमिग्रेशन सर्विसेज है इसका एक ब्रांच जो है मुंबई के अंदर खोला गया था और मुंबई में ये जो ब्रांच था वो एक तरह से उसको डेविड हेडली को प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा था, उसके आइडेंटिटी को प्रो, प्रो, प्रोटेक्ट कर रहा था बेसिकली। तो यहां पर क्या है ना कि यूएस गवर्नमेंट ने, यूएस गवर्नमेंट के जो अटर्नी हैं, जो लॉयर्स हैं, उन्होंने कोर्ट के अंदर यही बोला था कि Tahawwur Rana जो है उसने हेडली की एक प्रकार से मदद की थी। देखो Tahawwur Rana डायरेक्टली कोई मुंबई नहीं आया था, वो भारत नहीं आया था, लेकिन डेविड हेडली को क्योंकि उसने मदद किया था और टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को उसने मदद किया था, इसी की वजह से Tahawwur Rana जो है वो भी आरोपी बन जाता है 26/11 में। अब क्वेश्चन यह है कि Tahawwur Rana को कब अरेस्ट किया गया था? देखो क्या है ना कि 2009 अक्टूबर में जब डेविड हेडली को अरेस्ट किया गया, उसके जस्ट बाद अमेरिकन पुलिस ने शिकागो के एयरपोर्ट से Tahawwur Rana को भी अरेस्ट कर लिया गया था और बताया जाता है कि फाइनली 2011 में शिकागो में जो है इसको कन्विक्ट कर लिया गया था, मतलब जो भी ट्रायल वगैरह चला था उसमें कन्विक्ट पाया गया था कि भारत पे जो अटैक हुआ था 26/11 का उसमें यह भी शामिल है। लेकिन जो Tahawwur Rana का लॉयर है, जो वकील है, उसने यहां पर ऑब्वियस सी बात है Tahawwur Rana का जो वकील है वो वो उसके पक्ष में बात करेगा। तो Tahawwur Rana ने यह कहा कि देखिए डेविड हेडली ने जो भी बयान दिया है Tahawwur Rana के को लेकर कि Tahawwur Rana से मैं मिला हुआ था, उसने सपोर्ट किया था, ये डेविड हेडली की चाल है। डेविड हेडली जानबूझकर एक सरकारी गवाह बन गया है ताकि उसकी सजा कम की जा सके। और उसने क्योंकि अब Tahawwur Rana और डेविड हेडली एक साथ स्कूल में थे, तो एक प्रकार से डेविड हेडली धोखा दे रहा है अपने दोस्त को, राणा को, क्योंकि Tahawwur Rana को इसके बारे में कुछ भी नहीं पता था। Tahawwur Rana जो भी अपना कंसल्टेंसी वगैरह जो भी चलाता है उसमें वो सर्विसेज प्रोवाइड करता है इमिग्रेशन वगैरह के, तो वो सर्विसेज उसने डेविड हेडली को दिया था और Tahawwur Rana को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं था, ऐसा उसके वकील का कहना है, Tahawwur Rana के वकील का। लेकिन ये बात मानी नहीं गई, यहां पर ये बात कही गई कि साफ साफ कि नहीं, डेविड हेडली को मदद करने वाला Tahawwur Rana है, उसको सब कुछ पता था कि डेविड हेडली क्या करने जा रहा है मुंबई, उसका मेन मकसद क्या है। इनफैक्ट डेविड हेडली ने खुद अपना बयान दिया था, कहा था कि काफ़ी सारे जो पैसे वगैरह हैं वो भी Tahawwur Rana ने डेविड हेडली को भेजे थे। ठीक है, तो ये सारी चीज़ों से साफ जाहिर होता है कि Tahawwur Rana 26/11 का आरोपी है। अब देखिए क्या होता है, यहां पर ट्विस्ट क्या आता है। Tahawwur Rana को 14 साल का यहां पर सजा सुना दिया जाता है और 5 साल कुछ माफ वगैरह कर दिया जाता है। लेकिन 2020 में अब देखिए, अब भारत का रोल क्या आता है। 2020 में जो है जब कोविड 19 चल रहा था तो Tahawwur Rana को कोविड हो जाता है। तो उस दौरान क्या है कि हेल्थ ग्राउंड को देखते हुए Tahawwur Rana को जो टर्मिनल आइलैंड प्रिजन है सदर्न कैलिफोर्निया, वहां से उसको रिलीज कर दिया जाता है। अब भारत को यह बात जैसे ही पता चलता है कि Tahawwur Rana जो कि 26 से 11 का आरोपी है उसको रिलीज किया जा रहा है, तो भारत एक्शन में आता है। भारत ने यहां पर जो Extradition रिक्वेस्ट है वो यूएस को भेजा कि हम चाहते हैं कि Tahawwur Rana जो है उसको जो है भारत भेजा जाए, क्योंकि वो 26/11 का आरोपी है। तब अमेरिकन अथॉरिटीज ने भारत सरकार की सुनी और यहां पर जो रिक्वेस्ट है टेंथ जून को, मतलब 2020 में टेंथ जून को यहां पर भारत के रिक्वेस्ट पर Tahawwur Rana को वापस से नाइनटीन्थ जून को अरेस्ट कर लिया जाता है लॉस एंजलिस से। आ रहा है समझ में? मतलब Tahawwur Rana रिलीज हो गया यूएस की जेल से। फिर भारत ने यहां पर Extradition का जो रिक्वेस्ट है, भारत ने साफ-साफ कहा कि देखिए 26 से 11 का आरोपी है, हम चाहते हैं कि इसको जेल में रखा जाए, इसको वापस ट्रायल के लिए, क्योंकि भारत के अंदर आरोपी है, भारत के अंदर इसका ट्रायल चले, ऐसा भारत ने रिक्वेस्ट किया था। और भारत के रिक्वेस्ट पर फाइनली जो है नाइनटीन्थ जून को उसको वापस से अरेस्ट कर लिया जाता है। फिर 2021 में आपको पता है बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन, बाइडन की सरकार आती है और उन्होंने बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर भी भारत सरकार ने दबाव बनाया और फिर बाइडन सरकार ने फेडरल कोर्ट, वहां पर जो कोर्ट है कैलिफोर्निया का, वहां पर उनसे रिक्वेस्ट किया कि भारत का जो रिक्वेस्ट है Extradition का, इसको सर्टिफाई किया जा सकता है। और इसी को देखते हुए फाइनली जो है us court ने अलाउ कर दिया है कि राणा को, Tahawwur Rana को भारत भेजा जा सकता है, ठीक है, एक्सट्रेडिट किया जा सकता है। अब कितना किया जाएगा, नहीं किया जाएगा, लेकिन अप्रूवल मिल चुका है। देखिए अब डिपेंड करता है अमेरिकन गवर्नमेंट के ऊपर कि वो कितना जल्दी वो अप्रूवल मानते हैं और कब तक भारत उसको भेजते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं, भारत के अंदर Tahawwur Rana और कई सारे, जैसे हाफिज सईद हो गया, हेडली हो गया, इनफैक्ट हेडली को लेकर भी बहुत ज़्यादा भारत सरकार ने दबाव बनाया था कि उसको वापस भेजिए, लेकिन जैसा मैंने बताया ना, हेडली जो है एक प्रकार से सरकारी गवाह बन गया वहां पर, तो अमेरिकन गवर्नमेंट तैयार नहीं हुई उसको भेजने के लिए, काफ़ी कोशिश किया गया था। लेकिन इसके अलावा हाफिज सईद, जाकिर उल रहमान लखवी, ये सब आपने नाम कई बार सुने होंगे, और भी कई सारे जो पाकिस्तानी में आर्मी ऑफिशियल्स हैं, इनके ऊपर नेशनल, हमारी जो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है एनआईए, उन्होंने चार्जशीट फाइल किया था 2011 में। 2014 में भी जो सेशन कोर्ट है दिल्ली में, उन्होंने नॉन बेलेबल वारंट इन सभी लोगों के ऊपर जारी किया था। तो ऑब्वियस सी बात है, जब ये भारत आएंगे तभी इनके ऊपर ट्रायल होगा। अब देखते हैं कि क्या भारत एक्चुअल में Tahawwur Rana आ पाता है, नहीं आ पाता है। बट I hope कि जो पूरा मामला सामने आया है, जिसको लेकर चर्चा हो रही है, वो आपको समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन एनआईए के बारे में, दो स्टेटमेंट है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी से रिलेटेड। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया था, UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।